नमस्कार दोस्तों, Kiran की रसोई में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं हेल्दी और टेस्टी पोहे की recipe लेकर आई हूँ और ये पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाती है और सभी को पसंद आए। और इसे आप सुबह के नाश्ते के तौर पे इसे बना के खा सकते हैं या शाम को बना के खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। तो यहाँ पर ले लिया हमने, देखिए कटा हुआ टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, मूंगफली दाना और यहाँ पे पोहा ले लिया, एक नींबू ले लिया है और यहाँ पे कुछ धनिया ले लिया हरा और कड़ी पत्ता ले लिया। तो चलते बनाते हैं इसे। तो यहाँ पे ले लिया एक कढ़ाई और गैस को ऑन कर दिया। इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे, आधा चम्मच हम इसमें सरसों दाना डालेंगे और साथ ही हम डाल देंगे इसमें कड़ी पत्ता ढेर सारा। तो इस तरह से चला लेंगे। तो अब हम डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ एक बड़ा साइज हम प्याज काट लिए थे उसको डाल देते हैं। तो एक सेकेंड इनको अच्छी तरह चला लेते हैं। तो अब हम ले लेंगे यहाँ पे 50 ग्राम मूंगफली दाना, इनको भी डाल देंगे और प्याज के साथ अच्छे से इसे भून लेंगे। प्याज के साथ साथ हमें अलग से भूनने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इस तरह से आप इसे मूंगफली दाना को इकट्ठे आप भून सकते हैं। तो इस तरह से हल्का ब्राउन होने तक प्याज को हम भूनते हैं। तो देखिए हल्का ब्राउन कलर हो गया है। तो अब हम यहाँ पे दो कटे हुए टमाटर डाल देते हैं और इनको भी अच्छे से चला लेते हैं। अब हम डालेंगे यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, इनको भी डाल देते हैं और अच्छी तरह चला लेते हैं। तो ऐसे ही छोड़ देंगे, टमाटर को थोड़ा गलने देते हैं। तो चलते हैं अब पोहा को धो लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने बाउल में पोहा रख लिया है, इसमें हम पानी डालेंगे और इनको अच्छी तरह मल मल के धो के और इनको दो तीन पानी से अच्छी तरह धो लेते हैं। तो इस तरह से अच्छे से मल के धोएं। तो चलते हैं पानी इसका निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने पानी अच्छे से निकाल लिया है और इसे पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए और खिले खिले बने। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई की तरफ आ गए और हमारा जो टमाटर है वो भी गल गया है। तो चलिए इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेते हैं। थोड़ी सी हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और दो मिनट अच्छे से इनको भून लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट हो गया है। तो अब हम इसमें पोहा डाल लेते हैं। तो पोहा देखिए पाँच मिनट हो गया है और कितना खिला खिला पोहा तैयार हुआ है फूल के। तो चलते हैं इसको डाल देते हैं और इनको पाँच मिनट तक इनको अच्छी तरह चला लेंगे और इनको अच्छी तरह पकने देते हैं। तो इस तरह से मिला लेंगे अच्छे से।
तो हमारा जो पोहा है वो देखिए लगभग पक गया है। तो देखिए पोहा कितना खिला खिला बना है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे हमारा पोहा पाँच मिनट अच्छे से हमने भून लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और इनको अच्छे से मिला लेते हैं और गैस को बंद कर देते हैं। तो अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे हाफ नींबू और इनको भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा पोहा जो है वो रेडी हो गया है। तो देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो देखिए हमारा पोहा जो है वो रेडी हो गया खाने के लिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।